नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का एक बार फिर स्वागत करता हूं अपने YouTube channel CrazyGyaan पर। तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर आप सभी को बताने वाला हूं कि अगर आप अपने फ़ोन में किसी भी मूवी को देखने के लिए या फिर किसी भी वीडियो को देखने के लिए ना आप अपने फ़ोन में Mx player या फिर Vlc player video player का इस्तेमाल करते हैं ना, तो इस वीडियो के अंदर आप सभी को Mx player और Vlc player video player के एक बाप एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूं। जी हाँ दोस्तों, अभी तक आप सभी अपने फ़ोन में किसी भी वीडियो या फिर मूवी देखने के लिए अपने फ़ोन में Mx player और Vlc player दोनों में से किसी भी वीडियो प्लेयर का इस्तेमाल करते होंगे, लेकिन वीडियो के अंदर जो मैं एप्लीकेशन आपको बताने वाला हूं ना, इस एप्लीकेशन के अंदर आपको Mx player से ना काफ़ी ज़्यादा यूनिक फीचर देखने को मिल जाएंगे जो अभी तक आपको इन दोनों वीडियो प्लेयर में नहीं मिलते हैं। साथ ही में इसका जो डिज़ाइन है, इसके जो फीचर हैं, ऑप्शन है, वो भी मुझे काफ़ी गजब लगे हैं। तो अगर आप जानना चाहते हैं कौन सा वीडियो प्लेयर है, इस वीडियो प्लेयर का क्या नाम है, कैसे डाउनलोड करेंगे, क्या सब इसके अंदर फीचर है, तो चलिए अब जल्दी से करते हैं वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले आप सभी को एक छोटा सा काम करना है। तो अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है ना, तो लाइक के बटन पर क्लिक करके सबसे पहले आपको इस वीडियो को लाइक करना है। उसके बाद अगर आपने हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो लाल कलर के SUBSCRIBE के बटन के ऊपर क्लिक करके आपको चैनल को भी SUBSCRIBE कर लेना है। उसके बगल में आप सभी को एक छोटा सा घंटी नजर आएगा, इसको आपको दबा के ऑल के ऊपर आपको सेट कर देना है। फिर आपको नीचे जाके एक छोटा सा कमेंट भी लिख देना है और कमेंट में आपको वीडियो प्लेयर लिख देना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको वीडियो लिख देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको प्लेयर लिख देना है और ये लिखने के बाद आप सभी को इसे सेंड करना है। अब जैसे ये लिख के आप सेंड करते हैं ना, तो चलिए अब मैं आपको इस एप्लीकेशन के बारे में बता देता हूँ। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ ये कौन सी एप्लीकेशन है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रही वो एप्लीकेशन। इस एप्लीकेशन का नाम है प्ले, ठीक है। इसका जो लिंक है वो हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो वहां से आपसे डाउनलोड कर लीजिएगा। सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं इस वीडियो प्लेयर का जो इंटरफेस है ना, वो काफी बढ़िया है। जो भी वीडियो आपके फोन में होंगे सारे के सारे जो थंबनेल है ना, आपको ऊपर ही नजर आ जाते हैं, नीचे उसका नाम नजर आ जाता है, जिससे आपको पता चल जाएगा कि कौन सी ये वीडियो, ठीक है। उसके अलावा अगर आप नीचे देखेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको म्यूजिक का ऑप्शन मिल जाता है, यानी आपके फोन में जितने भी गाने होंगे ना, वो सारे गाने को यहाँ से आप सुन सकते हैं। उसके अलावा आपको यूट्यूब का ऑप्शन भी मिल जाता है। अगर आप YouTube पे किसी वीडियो को देखना चाहते हैं तो बड़ी आसानी से यहाँ पर आप YouTube की वीडियो को भी क्लिक करके देख सकते हैं। जैसे ही आप पॉपअप प्ले के ऊपर क्लिक करेंगे तो वो जो वीडियो है ना आपके फ़ोन पे छोटी सी स्क्रीन पे प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। इस स्क्रीन को अपने हिसाब से आप छोटा बड़ा कर सकते हैं और जैसे आप बाहर निकलेंगे ना तो यहाँ पर ये जो वीडियो है प्ले होता रहेगा। इस तरीके से आप इसे छोटा बड़ा कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं और यहाँ पर आप अपने व्हाट्सएप पे चैटिंग भी कर सकते हैं, साथ साथ दोस्तों यहाँ पर आप वीडियो भी देख सकते हैं। वीडियो की कैटेगरी में आने के बाद यहाँ पर आपको सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे जो आपको वीएलसी या फिर Mx player में देखने को मिल जाते हैं। उसके अलावा यहाँ पर आपको कई सारे और भी ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा ना तो यहाँ पर आप इसे लैंडस्केप मोड में भी देख सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूंगा, जैसे आप थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करते हैं ना तो यहाँ पर आपको ऑडियो ट्रैक का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ से आप अपने मूवी के लैंग्वेज को सेलेक्ट कर सकते हैं, हिंदी में देखना हो तो हिंदी में देख सकते हैं। और यहाँ पर आपके सामने रिमाइंडर का ऑप्शन भी है। अगर आप रात को देखते हैं तो यहाँ पर आप सेट कर सकते हैं कि कितनी देर बाद आपका जो फोन है वो बंद हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से टाइम भी सेट कर सकते हैं। नीचे की साइड अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपके सामने हार्डवेयर और डिकोडर का ऑप्शन है, ब्राइटनेस का ऑप्शन है। साथ ही में अगर आप इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करते हैं ना तो यहाँ पर इस वीडियो को आप बैकग्राउंड में सुन सकते हैं और इसके साउंड को आप रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपके सामने स्क्रीन साइज को फिट करने का ऑप्शन आ जाता है, साथ ही में इसको पॉपअप करने का ऑप्शन भी मिल जाता है, यानी आप इसे छोटी स्क्रीन पे भी प्ले कर सकते हैं। इस तरीके से छोटी स्क्रीन पे प्ले कर सकते हैं और आप अपना दूसरा काम करते करते यहाँ पर वीडियो भी देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप इस वीडियो प्लेयर का इस्तेमाल कर पाएंगे।